Hello everyone, welcome back to ssc mathon RRC Group D के लिए RRB Group D previous year 2018 का question. Samar was given a sum of money to take care of his journey expenses in 8 days sales, sales campaign. His journey was extended by 6 days. As he as a result, his average daily allowance decreased by 120. How much money was initially approved by him? Sir एक चीज़ समझो कि इनको कितना दिन के लिए एक्सपेंसेस मिला था सर? 8 दिन के लिए। अभी कितना दिन बढ़ गया सर? 6 दिन बढ़ गया। अभी कितना दिन के लिए हो गया? 14 दिन के लिए। पहले उनका अलाउंसेस था, हम लोग सोचते हैं एक्स रुपये, अभी उनका अलाउंस है कितना हो गया सर? एक्स माइनस वन ट्वेंटी। क्या ये दोनों बराबर है? हाँ सर एक ही है, क्योंकि 8 दिन के पर डे के औसत से एक्स रुपये करके कितना टोटल एट एक्स रुपये उनके पास था। लेकिन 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 अभी क्या हुआ, 6 दिन बढ़ने के कारण उनका 120 रुपये करके डिक्रीज हो गया। तो अभी क्या हो जाएगा sir, eight x equals to fourteen x minus fourteen into one twenty. Sir fourteen into one twenty का हम लोग नहीं काटेंगे, क्योंकि यहाँ पे देखो आठ छः के चौदह, तो सिक्स एक्स बराबर सर फोर्टीन इंटू वन ट्वेंटी, तो एक्स बराबर कितना हो रहा है छः दो बारह बीस, तो चौदह चौदह दो अट्ठाईस, दो सौ अस्सी रुपये उनको पर डे मिला था। ठीक है, तो पर डे के औसत से हम लोग पकड़े थे एक्स इक्वल्स टू। एक चीज़ समझ लेना सर कि आप जितना गलत करना चाहोगे उतना गलत आपको आंसर में दिया हुआ रहेगा। यहाँ पे क्वेश्चन को अगर स्ट्रांग बनाता, अगर यहाँ पे किसी भी तरीके से 280 देता, बहुत मैक्सिमम 90 टू 80% स्टूडेंट क्या करता, वही 280 मार्क करके आ जाता जल्दी जल्दी। क्वेश्चन तभी स्ट्रांग होता है जब ऑप्शंस बहुत नियरेस्ट होता है। ठीक है, तो यहाँ से क्या मिल जाएगा सर, 8 दिन के लिए, 8 दिन के लिए कितना, आठ इंटू दो सौ अस्सी, तो कितना होता है आठ दो सोलह, आठ आठ चौंसठ, तो सिक्स फोर, तो one sorry two two four zero is the correct answer. Option number 1 is the correct answer. Okay sir, thank you, bye bye, stay tuned for the next class.